हेलो एवरीवन, तो basic maths for NEET का डे थर्ड लेकर के आ चुके हैं। आप लोगों का बहुत ज्यादा रिक्वेस्ट था, कंटिन्यू करेंगे, थोड़ा सा आप ही लोगों के काम पे लगे हुए थे, है ना, इसी रीजन से। चलो आज हम लोग फिर से कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखेंगे। अब आपको देखने में सिमिलर लगेगा बट ये सिमिलर है नहीं। पिछले जो दो वीडियोज हैं उनसे ये डिफरेंट डिफरेंट है। हर एक में स्टूडेंट कुछ ना कुछ मिस्टेक करते हैं, हम वही चीजें लेकर के आते हैं आप लोगों के लिए, ठीक है। तो ये सारा क्वेश्चंस देखने से पहले एक आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है, एक मिनट लेंगे आप लोगों का, है ना, ध्यान से उसको देख लेना, फिर हम लोग ये सारा क्वेश्चंस सॉल्व करेंगे, ठीक है। चलो, तो ये छोटा सा इंफॉर्मेशन है। इसमें क्या है कि maths ultimate basic maths workshop एक ऑर्गेनाइज कर रहे हैं NEET student के लिए, ठीक है। इसमें आपको बहुत सारे basic maths के कंसेप्ट बताए जाएंगे, बहुत सारे कैलकुलेशन ट्रिक बताए जाएंगे, ताकि आप अपना कैलकुलेशंस को कैसे फास्ट कर सको, क्योंकि कंपटीशन में ये चीजें बहुत जरूरी है कि कैलकुलेशन कैसे फास्ट कर सको, ठीक है। ये वर्कशॉप लाइव होगा थ्री आवर का, है ना। कहां पे होगा तो आप ऐप डाउनलोड कर सकते हो, मैथ्स बाजार ऐप, या तो आपको सीधा डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहां से आप डायरेक्टली ज्वाइन कर सकते हो। केवल आपको नाइन रुपीज देना है, है ना। और वर्कशॉप कंप्लीट होने के बाद अगर आपको ऐसा फील हो जाए कि वर्कशॉप हमें अच्छा नहीं लगा, तो आप ये नाइन रुपीज रिफंड भी ले लेना, कोई इशू नहीं है। आपको पसंद आएगा हंड्रेड परसेंट, तभी ये नाइन रुपीज आपको छोड़ना है। अगर आपको एक परसेंट भी लगा ना कि हमें ये पसंद नहीं आया, आप ये पैसे वापस ले सकते हो, सिंपल है, ठीक है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, ऐप के थ्रू भी ज्वाइन हो सकते हो या डायरेक्टली भी ज्वाइन हो सकते हो, लिंक डाला हुआ है। कोई प्रॉब्लम है इस पे कांटेक्ट करके पूछ लेना, ठीक है। चलो तो आगे हम लोग देखते हैं और यहां से देखते हैं ये वाला क्वेश्चन। ये जो क्वेश्चन है इसमें स्टूडेंट हम देखे थे कि प्रॉब्लम करते हैं। एक स्टूडेंट ने हमको एक क्वेश्चन भेजे थे इसी टाइप का, उसमें ये स्टूडेंट ऐसे सॉल्व कर रहा था, देखना है ना। ये डेसिमल को हटाया, ठीक है, और डेसिमल को हटाने के बाद वो यहां पे दो जीरो डाल दिए, नीचे दो जीरो डालेंगे तो ऐसा डाल दिए, ठीक है। और ये डेसिमल हटाने के बाद ऊपर में दो जीरो डाल दिए, उसके बाद इसको कैंसिल करके और आगे कैलकुलेशन कर रहे थे, बट यहां पे रॉन्ग हो चुका है। रीजन आपको बताते हैं, अभी आपको पता नहीं चला होगा बट आपको पता चलेगा। देखो, कभी भी आप डेसिमल रिमूव करते हो ना, तो हमेशा एक चीजें ध्यान रख लेना है आपको कि कहीं नीचे में प्लस का साइन तो नहीं है, ये हर बार हम बताते हैं प्लस माइनस का, ये चीजें आपको ध्यान रखना है कि कहीं प्लस का साइन तो नहीं है। प्लस का साइन है तो आप डायरेक्टली ऐसे डेसिमल ऊपर नीचे नहीं कर सकते, डेसिमल नहीं हटा सकते, ठीक है। अब आप सोचोगे कि ठीक है अगर प्लस है तो हम इसको फाइव प्लस टू सेवन कर देते हैं और इनटू में जीरो पॉइंट टू थ्री डाल देते हैं और ऊपर में जीरो पॉइंट फोर सिक्स, और अब प्लस नहीं रहा, अब सॉल्यूशन कर लेते हैं। लेकिन अभी भी आप गलत कर रहे हो क्योंकि आप बोडमास रूल को फॉलो नहीं कर रहे हो। बोडमास रूल के अकॉर्डिंग पहले मल्टीप्लीकेशन होगा, पहले एडिशन नहीं होगा, ठीक है। चलो अब हम लोग सॉल्व करते हैं। देखो ये सब जो छोटे-छोटे बातें हैं ना, ये आपको समझना पड़ेगा, ठीक है, ताकि आप नया क्वेश्चंस को खुद बना सको। अब देखो इसको तो कैसे करेंगे, पहले आपको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो ऊपर एज इट इज 0.46 रहने देते हैं, नीचे 2 रहने देते हैं, और 23 फाइव जार कितना हो जाएगा, तो 23 फाइव जार 115 होगा, और 2 डिजिट के बाद डेसिमल है तो डेसिमल यहाँ पे पुट कर देंगे, ठीक है। अभी भी डेसिमल नहीं हटाएंगे क्योंकि प्लस का साइन नहीं हटा हुआ है। तो अब हम लोग अगर आगे कैलकुलेशंस करें तो 0.46 अपॉन इसको क्या करेंगे भाई, ऐड करेंगे, तो डेसिमल के पहले वाला नंबर इससे ऐड होगा क्योंकि ये ओरिजिनल वैल्यू है, तो two plus one three point one five होगा। और अब इसको सॉल्व करना है तो भाई इसको तो अब कर सकते हो, डेसिमल हटाओ, है ना, डेसिमल हटाओगे नीचे से तो ऊपर 100 जाएगा और ऊपर से हटाओगे तो नीचे 100 आएगा। अब देखो अगर डेसिमल के बाद ऊपर भी 2 डिजिट है, डेसिमल के बाद ऊपर भी 2 डिजिट है और डेसिमल के बाद नीचे भी 2 डिजिट है, तो 100 100 लगाने का जरूरत नहीं है, आप डायरेक्टली डेसिमल हटा सकते हो, ठीक है। और अगर लिख भी दोगे तो प्रॉब्लम नहीं, आप कट कर दो, बट ये है कि टाइम लगेगा, भले 2 सेकेंड लगेगा बट 2 सेकेंड भी तो लगेगा ना। तो अब आपको 46 को डिवाइड करना है 315 से, ये काम आप कर लेना, इसको हम नहीं कर रहे हैं, है ना। मेन जो पर्पस होता है वो हम आपका सॉल्व कर दे रहे हैं। तो आप 46 को अगर डिवाइड करोगे आराम से ऐसे 315, तो ये चीजें हम बता रखे हैं, तो इसको आप आगे कंटिन्यू कर लेना। उस चीज में क्यों टाइम पास करें जो ऑलरेडी आपको आता है, ठीक है। नहीं आता तो नीचे डिस्क्रिप्शन में हम छोटे नंबर को बड़े नंबर से कैसे डिवाइड करते हैं उसका वीडियो डाल देंगे, वहां से समझ लेना, ठीक है।
चलो नेक्स्ट जो है ये ये भी एक स्टूडेंट सॉल्व करके पूछा था मेरे से कि इसका कैसे सॉल्यूशन होगा, और उन्होंने जो सॉल्व किया था वो बताते आपको। उन्होंने ऐसे इसको कट किया था, बहुत अच्छा, यहाँ पे कोई गड़बड़ नहीं हुआ, ठीक है। रीजन क्योंकि ये मल्टीप्लाई साइन है, ये मल्टीप्लाई साइन है और ये लाइन यहीं तक है, इसीलिए कोई गड़बड़ नहीं हुआ। अगर ये लाइन यहां तक होता तो फिर गड़बड़ हो जाता, लेकिन लाइन यहीं तक है तो कोई गड़बड़ नहीं है, आप ये चीजें कर सकते हो, ऐसा कट कर सकते हो, ठीक है, क्योंकि वो नंबर अलग है। अब अब अगर यहां तक आप कर लिए हो, है ना, उसके बाद वो जो स्टूडेंट किया था वो क्या किया था, 1.71 लिखा था, उसके बाद 2.7 लिखा था और ये माइनस वन पॉइंट फाइव को ना ऐसे लिख दिया था, यहीं पे गलत हो गया था। ये लाइन आप उसका तक लेकर के नहीं जा सकते, ठीक है, उसको आपको यहीं तक रखना होगा। अब वो क्या किया, इसको यहां तक ले गया और फिर डेसिमल हटा करके यहां पे ऐसे जीरो डाल रहा था, तो गलत हो रहा था, ठीक है। तो कैसे करना है देखो, यहां तक आपने किए बहुत अच्छा, बस माइनस वन पॉइंट फाइव को अभी अलग ही रखना है उधर ही। अब डेसिमल हटाओ, एक यहां से हटाओगे एक यहां से, तो इसके बदले में ऊपर डालोगे टेन और इसके बदले में दो डिजिट है तो नीचे डालोगे हंड्रेड, एक पीस एक पीस ये कैंसिल होगा। सेवन प्लस टू नाइन और seven one eight one nine, nine से दोनों कैंसिल हो रहा है, नाइन वन जार और नाइन नाइन जार, नाइन थ्री जार, तो नाइन से कैंसिल हो गया। अब देखो ऊपर नाइनटीन बचा और नीचे कितना बचा है, थर्टी बेसिकली। तो हम यहाँ पे लिख लेते हैं nineteen upon three into ten, अलग अलग ही लिखे हैं, क्यों अभी आपको पता चल जाएगा, ठीक है। अब नाइनटीन को आप थ्री से डिवाइड करो, थर्टी से नहीं केवल थ्री से। तो नाइनटीन को अगर आप थ्री से डिवाइड करोगे, थ्री सिक्स जार एटीन माइनस करोगे वन आएगा, डेसिमल डालोगे जीरो डालोगे, थ्री थ्री जार नाइन वन आएगा, मीन्स फिर से थ्री आएगा, ठीक है। सिक्स पॉइंट थ्री थ्री आ रहा है। तो हम लोग यहाँ पे लिख लेते हैं नाइनटीन बाई थ्री को सिक्स पॉइंट थ्री थ्री अपॉन में अभी भी टेन है, ध्यान रखना, ठीक है। अब क्या करते हैं हम लोग, इस टेन को एक डेसिमल और इधर शिफ्ट कर देते हैं क्योंकि डिवाइड करना है। तो अब ये हो जाएगा zero point six three three minus one point five. अब आप इसको सब्ट्रैक्ट कर लो, कैसे करोगे भाई, डेसिमल के बाद यहाँ पे थ्री डिजिट है तो यहाँ पे दो जीरो लगा लो, हो गया थ्री डिजिट। अब आपको ये पता होना चाहिए कि कौन सा नंबर बड़ा है, डेसिमल के पहले इधर वन है मतलब इधर वाला नंबर बड़ा है, इधर वाला छोटा है, तो उसमें से इसको सब्ट्रैक्ट करना, ठीक है। तो देखो जीरो में थ्री गया तो कितना बचा, टेन माइनस थ्री, सेवन। अब ये जो है ये नाइन बच चुका है, नाइन में से थ्री जाएगा तो सिक्स। अब ये जो है वो फोर बच चुका है क्योंकि एकक उधर दे रहा है, फोर, फोर में से सब्ट्रैक्ट नहीं होगा तो इसको फोर्टीन बनाना पड़ेगा, तो फोर्टीन में से सिक्स जाएगा तो एट डेसिमल। अब इधर कुछ वैल्यू नहीं बचा क्योंकि ये वन उधर जा चुका था, तो इधर जीरो बचेगा। माइनस लगाना नहीं भूलना है क्योंकि हम लोग उधर वाले नंबर से सब्ट्रैक्ट कर रहे थे। क्लियर है? अब एक क्वेश्चन और बचा है, उसे भी आप देख लो। ये है क्वेश्चन नंबर थर्ड। यहां पे क्या मिस्टेक हो सकता है, देखो यहां पे अगेन आपको बोलेंगे आप ऐसे फोर टू जार एट बहुत सारे स्टूडेंट करते हैं, केवल ये वाला मल्टीप्लीकेशन देखते हैं। भाई ऐसा नहीं करना है, ये लाइन के पूरे में कहीं पे भी सपोज ये लाइन यहां तक भी होता ना और इधर और भी कुछ लिखा हुआ है, मान लो इधर भी मल्टीप्लाई है, पूरा मल्टीप्लाई है, पूरा मल्टीप्लाई है, लेकिन अगर यहां पे भी एक प्लस वन आ गया आप कैंसिल नहीं कर सकते हो, रूल के खिलाफ है। तो आपको ध्यान रखना होगा जब भी आप कैंसिल करते हो उस टाइम पे इन बातों का ध्यान रखना होगा कि कैंसिल करते टाइम कहीं प्लस माइनस नहीं होना चाहिए। अब आप सोचोगे इसमें इसको सब्ट्रैक्ट करें, नहीं कर सकते क्योंकि बोडमास रूल बीच में आ जाएगा, तो सब चीज का ध्यान रखना है। तो बोडमास रूल के अकॉर्डिंग पहले इसको करना पड़ेगा, ठीक है। चलो eight multiply ten to the power two upon twenty four, twenty five four jar hundred, और देखो दो डिजिट के बाद डेसिमल है तो यहां डालोगे तो ये बेसिकली वन हो गया अभी, माइनस जीरो पॉइंट टू, ठीक है। अब वन में से जीरो पॉइंट टू को सब्ट्रैक्ट करो तो कितना आ जाएगा, ऊपर तो एट इंटू हंड्रेड कर देते हैं इसको, और नीचे आ जाएगा वन माइनस जीरो पॉइंट टू में जीरो पॉइंट ट्वेंटी, तो one minus zero point twenty में जीरो पॉइंट एटी बचेगा। क्लियर है? अब डेसिमल हटा लो यहां से, और डेसिमल के बाद दो डिजिट है तो हंड्रेड डाल दो, तो अब ये कितना है एटी, तो ये टेन टाइम्स में कैंसिल हो जाएगा और एक जीरो से जीरो, तो आपका यहाँ पे केवल बच रहा है ten to the power three, और कुछ भी नंबर आपका नहीं बचा। बातें समझ में आया? समझ में आया था, वेरी गुड। और कमेंट कर दो फटाफट से कि सर ये सीरीज को कंटिन्यू रखो आप लोग, और थोड़ा वीडियो को भी शेयर कर दो। हाँ, और ये चीज फिर से बता दे, आप लोग इसको ज्वाइन करना चाहते हो तो ज्वाइन करो भाई, कोई इशू नहीं है। थ्री आवर आप मैथ्स वहां पे सीखोगे। और बोल तो दिए, अगर एक परसेंट भी आपको लगे ना कि हमको पसंद नहीं आया, एक परसेंट भी, आपको 99% पसंद आया, 1% पसंद नहीं आया, आप बोलना सर मेरा ये रिटर्न कर दो, तुरंत रिटर्न हो जाएगा, ठीक है। हम पैसे के लिए काम नहीं कर रहे हैं, हम इसलिए नाइन रुपीज रखे हुए हैं ताकि वो स्टूडेंट इसमें ना आ जाए जो नीट का नहीं है। बात को समझो, क्योंकि वो स्टूडेंट अगर इसमें आता है तो आप ही लोगों को डिस्टर्ब करेगा। इसी रीजन से हमने ये छोटा सा प्राइस रखे हैं, मतलब छोटा सा कॉस्ट रखे हैं, ताकि अनवांटेड लोग आपका जो कैटेगरी का नहीं है वो इस कोर्स में ना आ जाए। बस यही रीजन होता है प्राइस रखने का, ठीक है, अर्न करने का पर्पस नहीं है, ठीक है। तो चलो डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दिए हैं, जाओ और ज्वाइन करो। हम मिलते हैं आप लोगों से बहुत ही जल्द नेक्स्ट वीडियो में।